अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken kadai masala की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे हाफ़ के जी चिकन और चिकन को हम करेंगे मैरिनेट। तो इसके लिए मैंने इसमें ऐड किया है वन एंड हाफ़ टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और वन एंड हाफ़ टी स्पून मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी कलर के लिए। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी चिकन सिक्सटी फाइव मसाला। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कीजिए वरना आप स्किप कीजिए। फिर अराउंड टू टेबल स्पून मैंने इसमें दही ऐड किया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और अभी हम इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे हाफ एन आवर के लिए साइड में। और जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है, मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है। पैन में मैंने ऐड किया है तेल अराउंड टू टेबल स्पून और तेल में मैं ऐड करूँगी प्याज और शिमला मिर्च इस तरह से क्यूब्स में कट की हुई और इसे हम थोड़ा सा नमक ऐड करके हाँ वन मिनट के लिए हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना करना है आपको इसे, बस थोड़ा सा क्रंची ही रखना है। और एक मिनट के बाद हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इन सारे कैप्सिकम और प्याज को निकाल लिए हैं प्लेट में। और सेम तेल में मैं ऐड करूँगी प्याज। दो प्याज मैंने इस तरह से फाइनली स्लाइस करके ऐड की है और प्याज को हम हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं प्याज जो है अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। और चिकन को हम तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए आपको इसे फ्राई करना है। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं चिकन जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसका कलर जो है बिल्कुल अच्छे से चेंज हो चुका है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर की प्यूरी। मैंने एक टमाटर की प्यूरी इसमें ऐड की है और टमाटर की प्यूरी ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च और हाफ टी स्पून हम इसमें होममेड गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहे तो मार्केट वाला ऐड कीजिए और इसे हम ढककर चिकन पकने तक पकाएंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे। और दस मिनट के बाद आप यहाँ देख सकते हैं चिकन जो है अच्छे से पक चुका है, ग्रेवी भी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अभी हम इसके ऊपर ऐड करेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे कसूरी मेथी ऐड करने के बाद। और थोड़ी सी चॉप की हुई हरी धनिया भी हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक देंगे और दो मिनट के लिए पकाएँगे। तो दो मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। आप यहाँ देख सकते हैं तेल जो है अच्छे से सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे जो प्याज और शिमला मिर्च हमने फ्राई करके रखी थी। और अराउंड वन टेबल स्पून हम इसमें बटर ऐड करेंगे। आप चाहे तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। बटर ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे। दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं ये कितना मज़ेदार लग रहा है और ये बिल्कुल रेडी हो गया है सर्व करने के लिए। आप मेरी ये रेसिपी फ्रेंड ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।